आज हम बक्री के पाई बाने हैं नचाए शकता नहींårा है ये बहुत ही हेल्दी होते हैं जिस तरीके से मैं आपको बता रही हूँ ये दियर रादी नांया है बनाती है stati के र्धित हैं तरिक है को बनते है बदनी है इस इस तैयल आंठी है बनांगे अर पाई फाई भीस heptinee बढ़े के भॉर ही सिंपल और साधे से उसमेय चनद मसाले पढ़े हैं कोई बहत सारे मसाले नहीं पढ़ते हैं और ये वैजहे हम बॉईल करे बना रहे हैं। ताकि इस बीर बहुत ज्यादा अपादियत और जुथ है यानि इतना कि यह गर्ज है और यह मैंने लिखनी इसकी गर्ली है बहुत सारे लोग बनाने के लिए जनाब पाय बना रहे हैं तेल गरम किया और कच्छे पाय उसके अंदर दाल दिये तो उसके अंदर इसका जूप लेस होता है वह भी सासा जल जाता है वह वजायत नहीं आती होते होते हैं तो रहता है पाय जब भी बना स्यूप प्रम बना रहे हैं तो बहुत ही तरीगा होता है कोई siamo को फूर मसाले यह इसकी आठगा है यखनी है इस तरीके से भी पी सकते हैं यखनी मैंने किस तरह से इसको बॉइल के हैं सबसे पहले तो आप यहां मैंने आट अदर पाय लिए उच्छे से दो करके पांच मिनट मैंने जो है थोड़ा पानी डाल कर पकाया इनको स्री पांच मिनट तेज आज पर और उसके बाद जो पानी जो है उसके बाद ऐसे कहते हैं नहीं जनाव इसका सारह कुछ तो निकली गया तकरीबन आट-दस बानी डाल करके और दर्म्याने साइस की प्यास काटके और जो है चार पांच जवे लेस्टन की जो मुटते मुटे-बडे साइस के तो बहुत अच्छे तरीकी से जब इसमें से खुश्बू आने लगी और आप बनाएंगे जब आपको पता चलेगा के वाकी में यह कितनी पुंदा रस्पी में आपको दे रही है बड़े सिंपल से इसमें मसाले जाएंगे धनिया आप डाले हैं बहुत सारे लोग ब्रस्पूल देशा के लिया है और यहां पर 1 टी स्पूल में आपको गाषी में राख लेडिया है दही वाले स्टाइल में करते हैं वैरल में गुनते औंच जब दही डालेंगे तो इससे अच्छा सा जाय का जान आज पर चीजमे चाहते हैं गाओ जो ढ़र माश्की डाल को बाहर में हम पाय खाते हैं तो उसके अंदर बड़ी लजीज होते हैं जो बड़ी कर थोड़ी इसी बॉलकर करके पीस के माश की डाल को फिर इसके अन्दर रहें भूहत ही जबतार स्ट्रेस हातक है। यह जिस तरीके से पाई के अंदर लेस होता है जिस तरह हमारी बाडी के जोले के अंदर श्याहिट है। तो इस लिए जो इसमें शामिल करते हैं तो इससे और जायका डबल हो जाता है यह दो इस वक्त बहुत दिरनी लगने वाली है बस आपने पहले से बॉल करने लिखने लिए लिए और जट पड़ आधी गृंटे में ही तयार कर ले लिए तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ दर पीस लें ठीक है और यहां पर दो टेबली स्पोल अधरक लेसं का पेस्ट है आधा कप मैंने ओइल लिया है और जादा नहीं लेना है इसके इंदर कुछ काफी जो है वो च्पनाई होती है तो चलिए शुरू करते हैं भी कीनल तो आधा कपव लेले लिया है इसे हम प्यास डालते हैं लाह कर देजागा आधा काउंदें द देँआ प्याद मिर्च प्याद मिर्च पॉड़र, मिर्च, छलदी पॉड़र कुछ देर हम इसे भूलेंगे इसी तरीके से 5-6 मिनट अच्छे से भून जाए तो यह देखें यहां पर मसाला जो हमारा भून रहा है तो अब की स्टेट पर जाएना हम इसके अंदर पहले दही शामिल कर देते हैं क्योंकि दही इसलिए पहले शामिल करते हैं कि इसे हमने चलाना है और पाई जब हम डालेंगे अगर उसे ज्यादा चलाएंगे तो वह तोड़ जाएंगे इसके हमारे बढ़े जबदस बढ़े शामदार किसम के पाई ना यह आपको दिखा ती हूं यह आप देख सकते हैं यह आप देखें माशाल्दा से बढ़े जबदस तो देखो पांच मिनट दढ़ी जाले हैं तो यह दस मिनट हो चुके हैं अब मैं इसके अंदर जहना यह बॉल्ट पाई शामिल कोपी अगर आप ज्यादा बन टीटी में ले रहे हैं जैसे यह मैंने आठ अददी आप अगर ज्यादा ले रहे हो तो फिर मसाला भी जहना आप अच्छा अब यहां पर जो है ना हम घर मसाला दाल देते हैं इस तरह से और नमक शामिल कर देंगे अब इस टाइम कर देंगे तो थोड़ी थोड़ी सी जथी ना वो पायों में यखनी थी पकाना था अब मैं इसे कर दूंगी कवर अगर आपका कवर यह फुल कवर हो तो आपने अटा के देख लेना है आवाज आने लग जाती है भुनने की जो है तो इसलिए जहना आप यह आज जो है वह ने शिलो करी हुई है मीडियम हाई नहीं मीडियम हाई से काम है आज चलिए जैसी य करना है तो यह देखें माशाला से भुन चुका है यहाँ पर यह देखें जो कोई है वो छोड़ दिया इसमें और यह रिच्छी से खुश्बू आ रही है अब कुछ भी करना है अब हमाई पाद जो यखनी है पाए जो हमें पकाएते उसकी जो यखनी है वह हम इसके अंदर शामिल करेंगे और यह यखनी आप इस तरीके से भी थोड़ी बहुत पी सकते हैं बहुत ही फाइदेमन होती है जोडों का दर्द है खुपनों में कमर में दर्द होता है तो उनके लिए भी बहुत फाइदेमन होती वक्री की यह तो इसे आप ज़रूर बनाएं पसकी देख प्रशुट ज़रूर देना है ताकर हमाई यह यह तो इसके साथ ज़रे प्लेवर आये मसालों का फक्की देखनी जाए नहाँ तो इसलिए बहुत बहुत दुनी आप जिस तरह से चावलों को दम लगाते हैं बिल्यानी वगयरे को इस तरी लग दें तो दम लग दें तो भी बनके तयार हैं बिल्कुल असल रेसिपी के साथ तो इसे आप जरूर ट्राइ करें और जब आप ट्राइ निकलेंगे तो आपको पदने चलेगा कि यह कितने मज़दार बनते हैं